नमस्कार बहुत स्वागत है आप सभी का आप देख रहे हैं न्यूस 18 राजस्तान आपके साथ मैं हूं ममता तिवारी वक्त हो गया है स्पेशल रेपोर्ट का सबसे पहले बात कर लेते हैं पश्चम मंगाल की पश्चम मंगाल के तर्च से टकराने के बाद सैक्लों ड्रिमाल कमजोर पर चुका है लेकिन बंगाल में तूफान के साइड इफेक्ट जरूर देखे जा रही है अलग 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 लाकों से डराने वाली तस्वीरे आ रही है देखे रिमाल आया तबाही लाया चक्रवात के भरवादी वाले निशान कोलकाता में लगातार भारिश कही गिरे पेड़, कही गिरे दीवा पश्चिब बंगाल से चक्रवाती तूफान रिमाल गुजर चुका है करेब छे घंटे तक चली तूफानी हवाओने बंगाल के कई जलों में लोगों को दहशत मिला दिया दावा क्या जा रहा है कि इस तूफान के उजह से कई जलों में चिखा सी तबाही हुई है वो तस्वीरे भी आपको दिखाएंगे लेकिन उससे पहले रिमाल को लेकर मौसम विभाग ने एक और अलर्ट चारी किया है ये अलर्ट विहार को लेकर जारी किया गया है मौसम विभाग के मतावे बिहार के आधा दर्जन जलों में रिमाल का असर देखा जा सकता है इस दौरान तेज बारिश का अलर्ट जारी किया गया है मौसम विभाग का दावा है कि बिहार में 30 से 40 किलोमेटर पर दिगंटा के रफ्तार से हवाँ इचल सकती है यही वज़े है कि कई फ्राइट्स को रद्य कर दिया गया है यह विडियो दक्षर 24 परगना के सुन्दर बनका है जहां रेवल के चक्रवाती हवाओं ने भारी नुकसान किया है यहां कई बड़े बड़े पेड़ उख़ड चुके हैं जबकि हवाओं की ताकत ने विजली के कई खंबों को भी अपनी जद में ले लिया है तूफान के गुजर जाने के बाद सिवल डिफेंस और डिजास्टर मेनेजमेंट से जुड़े लोग लगातार रेस्क्यू आपरेशन में जुटे हैं सुन्दर बन से आया यह विडियो देखी जहां एक बीमार को बोड के सहारी सुरक्षत निकाला जा रहा है इसी तरहें उन तटिये इलाकों से लगातार लोगों को निकाला जा रहा है जो तूफान की वज़े से हसे हुए थे येस मैम, मैम साइकलों के एमपेट यहां पे ज़्यादा तो है क्योंकि थ्रूआउट कल से ही यहां पे रेन है कंटिन्यू और जो विंडि की स्पीड है वो भी काफी हाई है बट हमारी टीम अल्रेड़ी यहां पे मैं जैसे आपको बता रहा हूँ चोलिस तारिक से है और हमारी जो प्रेजन्स है तीन सब टीमों में भी डिप्लॉइट है कहीं से भी अगर कोई भी इन्फोमिशन हमें आती है या फिर हम से एल्प मांगते है तो हमारी जो टीम है वो क्रिक रिस्पॉंस करती है उधर कोलकाता ससटी विधार नगर में भी राहत और बचाव कारे तेजी पर है हमारी आममन महां पर तीन टीमें regular तयनात रहती है उनकी तयनाती वहाँ पर की गई है उसमें से एक टीम को फिल हाल साउथ रिजिन में जो sensitive area माना जा रहा है वहाँ पर तयनाती की गई है और यह एक just एक preemptive action है यह एंशोर करने के लिए कि किसी फिकर की छती ना हो अगर हैवी रेंज होता है कुछ लडिंग होती है तो वहाँ पर करवाई तौरित की जाए इसके लावा सडकों पर आवाजाही को दूरुस्त करने के लिए तूफान की वज़े से गिरे पेड़ों को भी अटाया जा रहा है